Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। एक किसी शहर में एक कॉन्फ्रेंस था और उस कॉन्फ्रेंस में एक व्यक्ति जो अटेंड करने के लिए आया था तो लंच टाइम में वो किसी बाहर रेस्टोरेंट में खाना खाने गया। वो व्यक्ति Prabhu Yishu का विश्वासी था और अपना काम करता था और साथ साथ Prabhu Yishu का संदेश भी जहाँ मौका मिलता था वहाँ पर देता था। और जब वो इस रेस्टोरेंट में मेज पे बैठा और एक Waiter ने आके उसके खाने के लिए ऑर्डर लिया और खाना लाया, और तब उस सारे प्रोसेस में इस मन, इस व्यक्ति के मन में और हृदय में एक बड़ा बोझ आया। और बोझ ये आया कि मैं इस Waiter से बात करूँ, कि इस Waiter की आत्मा के बारे में उससे बात करूँ कि तेरी आत्मा कितनी बहुमूल्य है और पाप में मर जाना ये कितनी बड़ी भयानक बात है। लेकिन उसको थोड़ा अजीब लग रहा था कि मैं कैसे एक चलते हुए रेस्टोरेंट में इस Waiter के साथ ये बातें करूँ। तो थोड़ा हिचकिचाया और वो चुप रह गया। उसके बाद बिल आया, उसने बिल भर दिया और फिर वो बाहर निकल गया। लेकिन मन में बोझ इतना था कि वो जा नहीं पा रहा था। उसको ये हो रहा था कि आज मुझे इस Waiter से बात करनी ही है कि अगर तू पापों में मर जाएगा तो नरक चला जाएगा, लेकिन Prabhu Yishu तुझे अपने पापों से बचाने के लिए आया। तो उसने सोचा चलो मैं यहीं खड़ा रह जाता हूँ और जब तक वो बाहर नहीं आएगा मैं यहीं खड़ा रहूँगा। कॉन्फ्रेंस गया तो गया। तो वहीं खड़ा रहा और कुछ समय बाद जो रेस्टोरेंट का प्रोप्राइटर था, मालिक था, वो बाहर आया और उसने देखा कि ये कस्टमर ही था। उसने पूछा आप यहाँ पर क्यों खड़े हैं? तो उसने बोला मैं जो Waiter मेरी मेज़ पर आ, मुझे सर्व किया था मैं उससे कुछ बात करना चाहता हूँ। बोला नहीं, तुम मुझसे बात नहीं कर पाओगे क्योंकि वो आपकी मेज़ सर्व करने के बाद ऊपर अपने कमरे में गया और उसने अपने आप को गोली से मार दिया। यानी शायद अब पुलिस आने ही वाली थी। तो हम देखते हैं कि कैसे परमेश्वर अपने आत्मा के द्वारा कई बार ऐसे मौके लाता है जो मौके मनुष्य चूक जाते हैं।
है ना? लेकिन आज अगर आपने अपने पापों से पश्चाताप नहीं किया है तो ये मौका आपके लिए है। मेरा मौका था उस व्यक्ति की तरह कि मौका ना खोकर मैं आपको बता दूँ, और आपका मौका यह है कि जो आप सुनते हैं आप उसे हृदय में अपनाएँ। वो व्यक्ति जो कॉन्फ्रेंस में आया था वो क्या बताना चाह रहा था उस Waiter को? उसको एक साधारण सी बात बताना चाह रहा था कि पापों की मजदूरी मृत्यु है। पापों में मरना एक भयानक बात है। हम शायद पाप को हल्का ले लें, लेकिन वो पवित्र परमेश्वर, वो सृष्टिकर्ता जिसके उपस्थिति में भी पाप नहीं आ सकता, हमने उसके विरुद्ध पाप किया है। इस कारण हमारा पाप बढ़ा है। और जबकि वो न्यायी है, जबकि पाप की सजा भयानक है, नरक की आग है, परंतु वो न्यायी परमेश्वर प्रेम करता है मुझसे और आपसे, और इसलिए मनुष्य का रूप धारण करके धरती पर आया और उस प्रेम की खातिर Prabhu Yishu मसीह ने अपने प्राण क्रूस पर दिए, ताकि जब मैं सच्चे मन से पश्चाताप करके उस पर विश्वास करता हूँ तो मेरी आत्मा बच जाती है। अब मेरी आत्मा उसकी उपस्थिति में जाएगी। मुक्ति पाली है, मोक्ष पा लिया है। लोग मुक्ति और मोक्ष और सैल्वेशन को बहुत कॉम्प्लिकेटेड बना देते हैं, लेकिन कॉम्प्लिकेटेड नहीं है ना? जिस परमेश्वर ने आपकी सृष्टि की, वो आपके भलाई और भविष्य के लिए कॉम्प्लिकेशन क्यों करेगा? Bible एक बहुत सीधा और साफ मार्ग बताती है। Prabhu Yishu ने कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ। इससे ज्यादा आसान मार्ग कहाँ मिलेगा आपको? Prabhu Yishu कहीं भी धर्म बनाने आया नहीं। ना हिंदी Bible में ना उर्दू Bible में ईसा या ईसाई शब्द है। ये दुनिया ने बनाया है, है ना? ना Bible कोई धर्मशास्त्र है, लोग लिख देते हैं, लेकिन वो धर्मशास्त्र नहीं है। वो परमेश्वर का वचन है, वो पवित्र शास्त्र है, है ना? लिखा है इब्रानियों तीन में, सो जैसा पवित्र आत्मा कहता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर ना करो।
ये वचन आज आपके लिए है। एक दिन ये वचन मेरे लिए था और मैंने अपना मन कठोर नहीं किया। नम्र होके घुटनों पर आके अपने पापों से पश्चाताप किया, अपने पापों को माना और उस Prabhu Yishu को अपने हृदय में बुलाया जिसने क्रूस पर अपनी जान दी और तीसरे दिन मृतकों में से जी उठा। Prabhu Yishu कहता है, मैं तुमसे कहता हूँ कि, आगे पढ़ रहा हूँ, परंतु यदि तुम मन ना फिराओगे तो तुम सब भी इसी रीति से नाश होंगे। पाप में मरोगे, कोई भी व्यक्ति क्यों ना हो, पाप की स्थिति में बिना पापों की क्षमा मरोगे तो विनाश है, दंड है। और एक जगह लिखा है, तो हम लोग ऐसे बड़े उद्धार से निश्चिंत रहकर क्यों कर बच सकते हैं। जब इतना कुछ परमेश्वर ने आपके लिए तैयार कर दिया है तो आप भी हिसाबदेही है, अकाउंटेबल है, है ना? इतने बड़े उद्धार, इतने बड़ा प्रेम, इतना आसान मुक्ति का मार्ग जब परमेश्वर ने बनाया है तो उसका आत्मा कहता है, आज उसकी आवाज को सुनता है तो अपने मन को कठोर ना कर। देख, अपनी आँखें उठा, उस क्रूस की तरफ विश्वास से देख कि वो सृष्टिकर्ता जो तुझसे अनंत काल से प्रेम करता आया है, कैसे उसने तेरे खातिर दुख उठाया, कैसे उसने मेरे और आप जैसे गिरे हुए पापियों के लिए अपना पवित्र लहू बहा दिया। आज उससे प्रार्थना करें, आज विश्वास से उसके पास आए। परमेश्वर आपको आशीष दे।